जिस प्रकार से पेट्रोल के दाम बढ़ा दिए, ये दिल्ली सरकार की शासन चलाने की नाकामयाबी का जीता जागता सबूत है।
तो इस तरह दिल्ली में ही पेट्रोल 6 दिन के भीतर किश्तों में बढ़ते हुए 3 रुपए 19 पैसे प्रति लीटर तक महंगा हो चुका है।
आजादी के 60 साल के बाद आपको लोगों को गड्ढे खोदने के लिए भेजना पड़ा, ये आपकी विफलताओं का स्मारक है।
क्लियर होना चाहिए किसने पैसा दिया, कितना पैसा दिया और किसको दिया। आप क्लियर कर दीजिए, ऑडिट कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं।
जो हमारे त्याग पर उंगली उठाएगा वो देश विरोधी माना जाएगा।
हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने तो अब मीडिया के सामने आना ही बंद कर दिया है। ऐसे में उनसे सवाल कैसे किया जाए। पहले जब मोदी जी विपक्ष में थे तब वह उस समय की सत्ता सरकार पर हर बात पर निशाना साधा करते थे, पर अब तो उन्हीं की पार्टी सत्ता में है। अब मोदी जी उन्हीं मुद्दों पर चुप हैं जिन पर वह पहले सरकार के खिलाफ खुलकर बोला करते थे। आज हम आपको पहले के मोदी के बयान और आज के मौजूदा स्थिति के बारे में बताएंगे। पिछले कुछ दिनों से लगातार पेट्रोल और डीजल दोनों के दाम बढ़े हैं। पहले आप ये सुनिए कि जब मोदी जी विपक्ष में थे तब पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ने पर सरकार के खिलाफ क्या कहते थे।
साल का रिपोर्ट कार्ड के कुछ ही घंटों में उन्होंने देश में जिस प्रकार से पेट्रोल के दाम बढ़ा दिए, ये दिल्ली सरकार की शासन चलाने की नाकामयाबी का जीता जागता सबूत है। देश की जनता के अंदर भारी आक्रोश है और इसके कारण और भी चीजों पर बहुत बड़ा बोझ होने वाला है, सरकार पर भी बहुत बड़ा बोझ होने वाला है। मैं आशा करूंगा कि प्रधानमंत्री जी देश की स्थिति को गंभीरता से लें और पेट्रोल के दाम बढ़ाए हैं उसको वापस करें।
अगर अब की मौजूदा स्थिति के बारे में बात करें तो 12 जून तक पेट्रोल और डीजल के लगातार भाव 6 बार बढ़ चुके हैं।
6 दिन में पेट्रोल डीजल की कीमत देश में 3 रुपए प्रति लीटर से ज्यादा बढ़ चुकी है। तेल महंगा होने का मतलब होता है महंगाई का बढ़ना।
7 जून को 60 पैसे प्रति लीटर महंगा हुआ पेट्रोल, 8 जून को भी 60 पैसे बढ़ गए, 9 जून को 53 पैसे प्रति लीटर का इजाफा हुआ, 10 जून को 40 पैसे प्रति लीटर, 11 जून को 60 पैसे, 12 जून को 57 पैसे। तो इस तरह दिल्ली में ही पेट्रोल 6 दिन के भीतर किश्तों में बढ़ते हुए 3 रुपए 19 पैसे प्रति लीटर तक महंगा हो चुका है।
पर अब अगर कोई इस पर सवाल खड़े करेगा तो उन्हें एंटी नेशनल कहा जाएगा। जैसे कि arnab ने पहले भी कहा था कि जो मोदी के खिलाफ है वह देश के खिलाफ है।
इन्होंने आज कह दिया है कि आज ये प्रधानमंत्री के खिलाफ है। इन्होंने आज ये पप्पू जी ने ऐलान कर दिया है कि मैं प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ हूं। तो मैं कह दूं आपको पप्पू यादव, अगर आप Narendra Modi के खिलाफ है तो आप भारत के खिलाफ हैं। अगर आप इस वक्त Narendra Modi के खिलाफ है तो आप भारत के खिलाफ हैं। आप भारत के खिलाफ हैं।
अब हम बात करेंगे मनरेगा की, जिसको लेकर मोदी जी कांग्रेस का मजाक बना चुके हैं। पहले सुनिए मोदी जी ने क्या कहा था मनरेगा के बारे में।
मेरी राजनीतिक सूझबूझ कहती है कि मनरेगा कभी बंद मत करो।
मैं ऐसी गलती नहीं कर सकता हूं, क्योंकि मनरेगा आपकी विफलताओं का जीता जागता स्मारक है। आजादी के 60 साल के बाद आपको लोगों को गड्ढे खोदने के लिए भेजना पड़ा, ये आपकी विफलताओं का स्मारक है और मैं गाजे बाजे के साथ इस स्मारक का ढोल पीटता रहूंगा।
हाल ही में संकट के समय सरकार ने मनरेगा पर भरोसा जताया है। निर्मला सीतारमन ने राहत पैकेज से जुड़े प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया था कि बड़ी संख्या में अपने राज्य लौटने वाले प्रवासी मजदूरों को जिस योजना की मोदी जी पहले आलोचना करते थे, आज उसी के जरिए लोगों को रोजगार देने की बात कर रहे हैं।
Budget estimate for MNREGA, Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme, was 61,000 crores. We know, and I yesterday referred to it, even day before we spoke about it, a lot of workers are going back to their villages, and we've made provision so that they can also join in if they want to enroll in MNREGA. So government will now allocate an additional 40,000 crores. This way, we'll ensure that during the monsoon season, and since many of them have gone back to their villages, and if they enroll, they will get the jobs. So 40,000 crore of rupees is additionally given over and above the BE.
इसके बाद बात करते हैं भारत china विवाद की। china और भारत के बीच हाल ही में तनाव की स्थिति बनी हुई है। Amit Shah ने तब की सत्ता सरकार यानी कांग्रेस सरकार पर ट्वीट कर निशाना साधा था। उन्होंने लिखा था कि whenever the Chinese soldiers want, they come and have picnic inside our territory and our government could do nothing. Modi ji जब विपक्ष में थे तब वह भी china के मुद्दे को लेकर सरकार की काफी आलोचना करते थे।
भारत के विदेश मंत्री china गए और china में जाकर के china के साथ उनकी इन जो हरकतों के खिलाफ आवाज उठानी चाहिए थी, लाल आंख कर करके china को समझाना चाहिए था, उसके बजाय हिंदुस्तान विदेश मंत्री ने china में जाके बयान दिया कि बीजिंग इतना बढ़िया शहर है, मुझे यहां रहने का मन कर जाता है। डूब मरो, डूब मरो मेरे देश की सरकार चलाने वालों, डूब मरो, आपको शर्म आनी चाहिए।
हाल ही में इस तनाव की स्थिति को लेकर मोदी जी ने शायद कोई ट्वीट भी नहीं किया। मोदी जी ने अपने भाषण में कहा था कि china की हरकतों को लेकर आवाज उठानी चाहिए, और अब जब मोदी जी प्रधानमंत्री बने हैं तब उन्होंने china के खिलाफ आवाज क्यों नहीं उठाई? जब china के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग भारत आए तब मोदी जी उनके साथ झूला झुलाते रहे।
Amit Shah जो पहले आलोचना करते थे china मुद्दे पर, अब वह हाल ही में दिए इंटरव्यू में भारत china विवाद पर ज्यादा कुछ नहीं बोले।
चीन को लेकर अभी देश में बड़ी चिंता है, जिस तरह की परिस्थिति इस लद्दाख में बनी हुई है, इस पर क्या जानकारी देंगे आप, जिसके बाद मैं अगला प्रश्न करूं।
देखिए, जहां तक चीन का सवाल है, मैं इतना ही कहता हूं कि डिप्लोमेटिक तौर स्तर पर और सेना के माध्यम से बातचीत चालू है, परंतु एक बात निश्चित है कि Narendra Modi सरकार भारत की सीमाओं की सुरक्षा के लिए और भारत के सार्वभौमत्व के लिए कटिबद्ध है। इसकी कुछ भी हानि हम नहीं होने
चीन के साथ क्या परिस्थिति बनी है सर? क्या बॉर्डर के दोनों तरफ जो आर्मीज है उनके लेकर?
देंगे। अंजना जी क्यों खामखा प्रयास करते, इससे ज्यादा मैं नहीं बताऊंगा। मैंने जो बता दिया देश की जनता को जानने के लिए पर्याप्त है। देश की जनता को विश्वास है कि मोदी जी के नेतृत्व में इस देश की सीमाएं सुरक्षित है।
लास्ट अटेम्प्ट, क्या हम डिप्लोमेटिक तरीके से ही पूरे इशू को रिजॉल्व कर लेंगे या परिस्थिति बॉर्डर पर ऐसी है कि हमें 10 कदम आगे बढ़ाना पड़े?
अभी सेना और डिप्लोमेटिक स्तर पर, दोनों स्तर पर बातचीत है।
अब बात करते हैं पीएम केयर्स फंड को लेकर, जिस पर काफी विवाद रहा है। पीएम केयर्स फंड में पारदर्शिता को लेकर सरकार की काफी आलोचना होती रही है, पर पीएम केयर्स फंड को लेकर मोदी सरकार विपक्ष पर उंगली उठाती रही है। मोदी जी ने पारदर्शिता को लेकर पहले क्या कहा था, आप ये भी सुनिए।
क्या भारत के नागरिक को दिल्ली सरकार के खजाने का खर्च कहां होता है वो जानने का अधिकार है? अगर देश के नागरिक को ये जानने का अधिकार है और अगर वो कोई पूछे कि भारत सरकार की तिजोरी के पैसे कहां खर्च किए गए, वो गुनाह है?
अब विपक्ष ने सरकार से पीएम केयर्स फंड की पारदर्शिता को लेकर सवाल किए हैं
ये आप मेरा प्रेस कॉन्फ्रेंस देखिए, इसमें मैंने कोई राजनीतिक आक्रमण नहीं किया। मैंने कोई आपने मुझसे पूछा, आपने मुझे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज दी, मैंने एक भी अपॉर्चुनिटी नहीं ली, क्योंकि मैं जानता हूं और समझता हूं कि ये टाइम नहीं है, ये टाइम मदद का है। फ्रैंकली बताऊं, हिंदुस्तान की जनता को दर्द हो रहा है, हमें उनके साथ खड़ा होना है, वो काम हम कर रहे हैं। देखिए, जो मैंने कोविड ऐप के बारे में बोला वही पीएम फंड के बारे में बोल रहा हूं। उसकी ऑडिटिंग होनी चाहिए, क्लियर होना चाहिए किसने पैसा दिया, कितना पैसा दिया और किसको दिया। आप क्लियर कर दीजिए, ऑडिट कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं।
और मीडिया ने विपक्ष को सवाल पूछने पर आलोचना करनी शुरू भी कर दी थी। आखिर विपक्षी नेताओं का तो काम ही होता है कि वह सरकार से सवाल करें, जो पहले मोदी जी भी किया करते थे। क्या मीडिया ने तब उनकी आलोचना की थी कभी?
लेकिन जिसने यह तय कर लिया है कि नफरत ही उसकी मकसद है और मुसीबत खड़ी करना ही उसका मुद्दा है, उससे देश कोई उम्मीद नहीं करता है। उसके लिए एक ही शब्द, बुरा मानेंगे लोग मगर कहूंगा, ये सारे राष्ट्र विरोधी हैं। जो हमारे त्याग पर उंगली उठाएगा वो देश विरोधी माना जाएगा।
कोरोना का संकट अभूतपूर्व संकट है, इसमें जान की हानि तो हो ही रही है, साथ ही लॉकडाउन की वजह से सरकार की आमदनी भी लगभग ठप है। कोरोना से लड़ने के लिए सरकार को पैसे चाहिए, ऐसे में सरकार ने देश की जनता से मदद की अपील की। पीएम मोदी ने पीएम केयर्स फंड में लोगों को दान करने के लिए कहा तो लोगों ने देश के लिए अपनी तिजोरी खोल दी। अब यही बात कांग्रेस को बिल्कुल पसंद नहीं आ रही।
डॉलर के मुकाबले रुपए की कीमत को लेकर मोदी जी तब की सत्ता सरकार की काफी आलोचना किया करते थे,
जिस प्रकार से डॉलर मजबूत होता जा रहा है, रुपया कमजोर होता जा रहा है, विश्व व्यापार में भारत टिक नहीं पाएगा। हमारे व्यापारी जो माल बाहर भेजते हैं, हमारे व्यापारी जो माल बाहर से लाते हैं, इस बोझ को सह नहीं पाएंगे। इवन भारत सरकार जो चीजें लाती है, भेजती है, उसको सहना मुश्किल हो जाएगा। और दिल्ली की सरकार जवाब नहीं दे रही है कि नेपाल का रुपया कोई प्रॉब्लम नहीं है, बांग्लादेश की करेंसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, पाकिस्तान की करेंसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, श्रीलंका की करेंसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। देश जानना चाहता है प्रधानमंत्री जी, ऐसा क्या कारण है कि आज अकेला हिंदुस्तान का रुपया डॉलर के मुकाबले गिरता ही चला गया, गिरता ही चला गया, और क्यों चला गया?
पर 12 जून तक एक डॉलर के मुकाबले रुपए की कीमत 75.96 रुपए पहुंच चुकी है। इस पर मीडिया ने तो कोई सवाल नहीं उठाया, ना ही उनकी आलोचना की। अब कोई भी नेता सरकार के खिलाफ आवाज उठाता है तो उसे एंटी नेशनल कह दिया जाता है। हम उम्मीद करेंगे कि फिर भी सरकार से विपक्ष आगे भी सवाल करती रहे और मीडिया भी सरकार की कमियों पर सवाल करना शुरू करे। Bureau report, Punjab Today TV.
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.